हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पर। आज के इस video में मैं आप लोगों के साथ में शेयर करूंगी एल्बो लेंथ स्लीव की कटिंग एंड स्टिचिंग। यहाँ पर ये फैब्रिक मैंने ले लिया है और इसकी लेंथ यहाँ पर मुझे चाहिए है तैयार साढ़े दस इंच, तो मैं एक इंच एक्स्ट्रा लूँगी और साढ़े ग्यारह इंच पर मैं निशान लगा लूँगी। आपको जितनी भी तैयार चाहिए उसमें एक इंच प्लस करके आप लेंथ का निशान लगा लीजिएगा। अब उसके बाद में मैं यहाँ पर गहराई का निशान लूँगी, तो जितना चेस्ट है उसका दसवां हिस्सा लेंगे, यानी उसे टेन से डिवाइड करेंगे। मेरा है थर्टी एट इंच, उसका दसवां भाग हो जाएगा थ्री पॉइंट एट इंच, यानी कि पौने चार इंच। उस पर मैं निशान लगाकर एक लाइन बना लूँगी। अब यहाँ पर हमें हाफ इंच सिलाई मार्जिन के लिए लेना है, तो हाफ इंच यहाँ पर मैं निशान लगाऊंगी और यहाँ से जितना चेस्ट है, जैसे थर्टी एट है उसका चौथा भाग साढ़े नौ इंच माइनस वन इंच करेंगे तो हो जाएगा साढ़े आठ इंच, तो साढ़े आठ इंच पर यहाँ निशान लगाऊंगी। सिलाई मार्जिन लेंगे डेढ़ से दो इंच, जो भी आप लेना चाहे वो ले सकते हैं। स्लीव की मोहरी का निशान मैं लगाऊंगी सवा पाँच इंच पर और यहाँ पर भी सेम सिलाई मार्जिन हम ले लेंगे। अब इन पॉइंट्स को हमें मिला लेना है स्केल से और इसके बाद में हम यहाँ पर जो आर्म होल की गोलाई है उसका निशान लगा लेंगे, यहाँ से शेप दे देंगे उसका। तो ये बैक आर्म होल का शेप दे दिया है मैंने। अब इसके बाद में फ्रंट आर्म होल का शेप यहाँ से मैं लगा लूँगी इस तरह से। और ये मैं स्लीव बना रही हूँ कुर्ती के लिए, तो कुर्ती की कटिंग एंड स्टिचिंग का वीडियो और अफ़गानी शलवार का कटिंग एंड स्टिचिंग का वीडियो मेरे चैनल पर अवेलेबल है, आप एक बार ज़रूर देखिएगा। ये जो बॉर्डर है ये ड्रेस मटेरियल के साथ थी, एक्स्ट्रा फैब्रिक मैंने साइड में अटैच किया है और यहाँ पर मैंने पेपर पेस्टिंग ली है जो कि लगभग दो इंच की है और इस तरह से मैंने इसे उल्टे साइड में पेस्ट कर लिया है। अब इसके साथ मैं ले रही हूँ इस तरह के टू पीसेस जिसमें कि मैंने पेपर पेस्टिंग को पेस्ट किया हुआ है फैब्रिक के ऊपर। दो इंच चौड़ाई है, लंबाई है चार इंच और इसे लेने के बाद में यहाँ पर हम इसमें इसे फोल्ड करेंगे। फोल्ड करने के बाद में हमें यहाँ पर निशान लगाना है, तो यहाँ पर आप देखिए यहाँ पर मैं निशान लगाऊंगी, तो यहाँ से एक इंच पर निशान लगाना है और यहाँ से पॉइंट फाइव इंच में एक लाइन ज़्यादा इतना मैं निशान लगाऊंगी और यहाँ से इस तरह से हमें शेप देना होगा। तो स्केल से मैं इन दोनों पॉइंट्स को मिला लेती हूँ यहाँ पर। और अब ये जो दोनों पॉइंट्स हैं इसे हम कुछ इस तरह से कर्व देते हुए शेप बना लेंगे। इस तरह से हमें शेप देना है। यहाँ पर ये शेप मैंने दे दिया है। अब इसके बाद में इसकी हमें कटिंग करनी होगी। तो ये जो दो पीसेस हैं दोनों ही दोनों स्लीव में हमें यूज़ करने हैं। तो अब यहाँ पर मैं इसकी कटिंग कर रही हूँ।
कटिंग मैंने कर ली है और आप देख सकते हैं इसका शेप कुछ इस तरह से आया है। अब दूसरा पीस हम लेंगे और उसके ऊपर इस शेप को ड्रॉ करेंगे और इसे भी कट कर लेंगे। इस तरह की स्लीव अगर आप शर्ट कॉलर कुर्ती के साथ में बनाते हैं तो वो बहुत ही एक स्मार्ट लुक देगी आपको। तो इस तरह से ये दोनों शेप मैंने कट कर लिए हैं। अब इसके बाद में हम क्या करेंगे, एक और पीस लेंगे फैब्रिक का और उसके ऊपर हमें इसे उल्टा रखना है और फिर स्टिच करना है। तो जो सीधे वाले फैब्रिक होंगे वो अंदर की तरफ होंगे। इस तरह से मैंने इसे सिल लिया है। दोनों ही पीसेस को हम साथ में ही तैयार कर लेंगे और उसके बाद में इसे हमें पलटना होगा और पलट के इसे हमें सीधा करना होगा। तो पहले हम एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर लेंगे और एक्स्ट्रा फैब्रिक कट करने के बाद में छोटे छोटे से कट्स लगा लेंगे, कॉर्नर्स को भी अच्छे से कट कर लेंगे और फिर उसके बाद में इसे हम पलट लेंगे। पलट कर हमने सीधा कर लिया है और अब हमने ले ली है स्लीव और ये जो बॉर्डर हमने तैयार की थी वो हमने ले ली है। इसमें सेंटर मार्क कर लेंगे और इसमें देखिए मैंने ये स्लीव ली है। स्लीव में पहले आपको जो हमने अभी फोर इंच लंबी जो पट्टी हमने अभी तैयार की है उसे हमें लेना है और उसी के साथ में हमें लेना है ये बॉर्डर। तो पहले हम इस पट्टी को लेंगे और पट्टी का सीधा वाला साइड और स्लीव का सीधा वाला साइड अंदर की तरफ ही है, दोनों का आमने सामने। और साथ में हमने ले ली है ये बॉर्डर, इस बॉर्डर को भी हमने सीधा रखा है और इस तरह से हमें इन दोनों को स्टिच करना होगा। तो ये मैंने अटैच कर लिया है जो पट्टी है उसे पिन के साथ में और अब मैं इसे इसके ऊपर सेंटर से सेंटर मिलाकर रखूँगी और सेंटर से सेंटर मिला के रखने के बाद में मैं इसे स्टिच करूँगी। तो यहाँ पर देखिए अच्छे से आपको सेंटर से सेंटर मिलाना है और फिर उसके बाद में यहाँ पर हमें इस बॉर्डर को इस स्लीव के साथ में स्टिच करना है। तो ये मैंने यहाँ पर देखिए स्टिच कर लिया है और ये स्टिच करने के बाद कुछ इस तरह का हो चुका है। अब हम इसे पलटकर सीधे तरफ करेंगे और यहाँ से देखिए पहले मैं प्रेस स्टिच कर लूँगी। जो हमने पट्टी अटैच की थी टू इंच की उसके ऊपर, यानी जो बॉर्डर था उसके ऊपर पहले हम प्रेस स्टिच कर लेंगे। प्रेस स्टिच करने के बाद में इसे सीधे तरफ में हम फोल्ड करेंगे इस तरह और फिर फोल्ड करने के बाद में स्टिच कर लेंगे। तो यहाँ से आपको फोल्ड करना है, जितनी आपकी पेपर पेस्टिंग है उतनी ही आपको जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे फोल्ड करते हुए उसके ऊपर टॉप स्टिच करना है। टॉप स्टिच जब हम कर लेंगे तो उसके बाद में ये जो पट्टी है छोटी उसे हमें इसके ऊपर स्टिच करना होता है। आप चाहे इसमें कोई बटन भी लगा सकते हैं, शो बटन, या फिर नॉर्मल आप इसे स्टिच भी कर सकते हैं। वैसे शो बटन लगाएंगे तो ज़्यादा ब्यूटीफुल लगता है। और ये स्लीव बनने के बाद में बहुत ही एक स्मार्ट लुक देगी आपकी कुर्ती को। आप इस तरह से एक बार इस स्लीव को बना के ज़रूर देखिएगा। तो अब यहाँ पर देखिए इसे ऊपर की तरफ यहाँ पर हल्का सा लूज़ छोड़ते हुए आप यहाँ इसे स्टिच कर लीजिएगा। मैंने अभी इसे सिर्फ स्टिच किया है और उसके बाद में मैं इसमें बटन लगा लूँगी। इस स्लीव को मैंने इस शर्ट कॉलर के कुर्ती के साथ में बनाया है और इसे मैं अब इसमें स्टिच कर लूँगी। ये देख सकते हैं आप, बनने के बाद में बहुत अच्छी लग रही है बॉर्डर के साथ भी। और अगर आपके पास कॉन्ट्रास्ट फैब्रिक हो तो आप उसकी ये जो पट्टी है छोटी वो भी लगा सकते हैं, वो भी अच्छी लगती है। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। अच्छा लगा है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर अगर नए हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा। अदर वीडियोज़ देखने के लिए विजिट करें मेरे चैनल पर। Thank you for watching.